आज मैं आपको सिखाऊंगी देखिए ब्लाउज पर किस तरह से कॉलर लगाते हैं यह मैंने पहले ब्लाउज को तयार कर लिया है अब हम इसकी गली की चोड़ाई है इसको नाप लेंगे इसकी चोड़ाई नापेंगे इसकी चोड़ाई है साड़ी साथ इंच दो दो इंच हम साइड के लिए एक्णेल तो फ्रेंड्स हम 12 इंच काउलर की कटिंग करेंगे कि इसको हमें एक साइड डख लेते हैं गईलाव को यह अब कप्रिक के कटिंग की है इसमें से कई करेंगे देखिये कि इसको हम ऐसे कोड़ करेंगे यह डवल फोल्ड है और यहां से कि पूरा इसकी पूरी लंबाई ले ले लेंगे यहां तक और यहां से सीधा निसान लगा लेंगे देखे फ्रेंट्स यह जो निसान लगाया है इसको हम पहले कट कर देंगे इस तरह से देखिए अभी तो पीज है यह कॉलर मैंने गले की बीच में जो हम पुक्रम पर गले की कटिंग करते हैं उसके बीच वाला हिसलिया है तो हम इसको इस तरह से साड़ी ग्यारे करते हुए इसे यहां से ताड़ी ग्यारे करते हुए इस पर हम सिलाई लगा लेंगे देखिए फैर्स यह मैंने गुक्रम को एक पास जॉइंट कर लिया है इस तरह पर अब हम इसको इसको इसकपड़े पर रखेंगे इस तरह से ऐसे हमें भुक्रम को उल्टी साइट रखना है कपड़े की उल्टी साइट और ऐसे आदा इंस सा कपड़ा कोड़ करना है और ऐसे सिलाई लगा लिए हैं अब हम इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे आपको मैं बहुत ही आसान तरीका बता रहे हूं ग्लावलने कॉलर किस तरह से लगाएं देखिए और हम इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे बरावर करते हुए और यहां से हम आदा इंच छेटते हुए नीचे की तरफ और इस तरह सिब्ली लगाएंगे इस तरह से गुलेर करते हुए इसको बरावर करते हुए करते हुए करते हुए करते हुए करते हुए इसंवर्ड के जो एक्ष्ट करता निकलगा है इसको खट करदेंगे इस तरह से इस तरह से इस तरह से इस तरह से इस तरह पर शिए आप इसको रॉफिधा कर देगे फ्रेंड्स हम इसको इस तरह से रखेंगे ऐसे और इस पर बरावर करते हुए निसान लगा लेंगे यहां पर यहां पर साइड में अब हम इसको ग्लावज में इस तरह से रखकर जब है कि देखी फ्रेंड्स तोनों साइड एक स्लाई से ही वह फुर्ट के अखाम हो गया देखी फ्रेंड्स कॉलर कि इतनी फ्रीशिंग से लगा है आप इस पर हम एक स्लाई और लगाएंगे वह पजी साइड इस तरह से तो फ्रेंड्स आपको हमारे वीडियो पसंद आई है तो मैं वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने लाब हो दो